बल्या पुलिस की अपील अपने घरों से करे अलविता जुमा वा ईद की नमाज अदा पुलिस अदिक्षक बल्या डॉक्टर विपिन ताड़ा के निर्देशन वा अपर पुलिस अदिक्षक स्री शंजे कुमार के परेवेक्षन में वैश्विक महामारी कुरोना वाइरस के संक्रमन से बचाव हेतु जनपत बल्या के समस्त थानों द्वारा अपने अपने थाना शेतर के मुस्लिम, उलेमाओ, मस्जित के इमाम और धर्मगुरूओं के साथ साथ बाजारों, चौराओं वविबिन स्थानों पर पैदल गश्ट कर वा लाउट हेलर के माध्यम से मुनादी कर आम जन्मानस को अपने अपने घरों में ही नमाज अदा करने की अपिल की जा र रहा है, सहर में रमजान के आखरी चुम्ह की नमाज मस्जिद में आदा नहीं की जाएगी, इसकी जगा हर चुम्ह की तरह लोग घरों में जोहर की नमाज अदा करेंगे या पैसला करोना वाइरस और लॉक डाउन की वजह से लिया गया है, सहर कादियों वा उल्मा ने बीज़न करें, अलविधा जूमा से अला से क्रुणा वाइरस की खटम होने की दूया करें, अलविधा जूमा पर मस्जिद में ना जाकर पहले की तरह घरों में ही नमाज अदा करें यह सब की बहतरी के लिए है कौन कोरोना वाइरस से संक्रमित है या किसी को नहीं पता भीर से संक्रमन पैलने का खत्रा है ऐसे में हालात और भी खराब हो सकते हैं इससे बचना जरूरी है अल्ला इबादत का पूरा सबाब देगा अलविदा जुमा पर ऐसे ही करे उल्मा ने घरों में नमाज पढ़ने का पैसला सभी की भलाई को देखते हुए लिया है भीर लगाने से कौरोना संक्रमन पैलने के आशंका है अल्विदा जुमा की मस्जिदों में भीर एकत रुखवी तो कौरोना वाइरस की चपेक में आने से इंकार नहीं किया जा सकता कि अधू पार नहीं कि अधुमा की ब्रुखवीज देखते हैं अधुमा की चपेक में पाराइरस की रेखते हैं झाल झाल मैं शकील अमद खतीबो इमाम जाम मसिद बड़ी बजार बाश्टी सब तमाम मवाम से मेरी ये गुदारिश है कि कल अलविदा की नमाज है उसके बाद इद की भी नमाज है मैं तमाम लोगों से ये गुदारिश करना चाहता हूँ कि इस वबा इस बिमारी को देखते हुए जो कि बहुत ही खतरनाक है और इससे सब को बचना है बचाना है इस वज़ा से मैं तमाम रोजेदारों से तमाम नमाजियों से तमाम लोगों से मैं गुदारिश करता हूँ अकीदत के साथ गुदारिश करता हूँ कल अलविदा की नमाज अपने घरों में आदा करें उसके बाद जो इद की नमाज है वो भी अपने अपने घरों में आदा करें कहीं पी भीर भार जो है एक अठा ना करें घर भी पढ़ें तो अलग-अलग ही नमाज आदा करें इसलिए कि इस बिमारी से हमको बचना है और अपने घर वालों को बचाना है सब को बचाना है और हमें जो है दुआ करना है कि जल से जल दिये बिमारी जो है ये वबाग खतम हो जाए असलामुलेकूल मैं आकिप जावेद इमाम जामा मस्जिद सुल्तानपूर मैं आप लोगों से गुजारिश करता हूँ कि आप कुरोना महामारी को अपने जहन में रखते हुए और परसासन की बात को मानते हुए कि सारे लोग कल वरोज जुमा अपने अपने घरों में अलगदा की नमाज अदा करें और कुरोना महामारी से बचें आप से मैं हाथ जोड़कर अपील करता हूँ कि आप मस्जिद में आने की कत्ता ही कोशिश न करें क्यूंकि हमें कुरोना से जंग जीतना है और जंग जीतनी ही नहीं उसको आगे भी लेके चलना है आप इस कुरोना महामारी से तमाम हिंदुस्तान के लोगों को बचने के लिए अपने अपने हातों को रख की बारगाह में उठाएं और दौा भी करें कि अल्ला अबारक वा को अपने अपने घरों में नमाजे जुमा अदा करें और मामारी से बचने की कुशिश करें ठीक अपने भाई और दोस्तों सभी से अपील कर रहा हूं कि करोना के देखते हुए प्रसासन का भी ये मन्सा के अनुरूप हम लोगे चलना है और करोना बहुत तेजी से फैल रहा है इसको रोग ठाम करने के लिए अपने से बचाव करना बहुत जरूरी है इसलिए मस्जिद में कम आना है एक दो आदमी से ज्यादा नहीं रहना है सभी भाई रोजेदार अपने अकल्ड शुक्रवार है अल्विदा का दिन है सभी लोग अपने अपने घरों में नमाज पढ़ेंगे और आने वाले इद में भी अपने घरों में भी इद की नमाज यह आप लोग से बुजारिस है और आप लोग नमाज अपने घरों में पढ़ें महजिद में आने की कोशिक मत करें लोगों के सलामतिक दुआएं करें आप लोगों की सलामतिक लिए मैं दुआ करता हूं और सभी लोग ए मुल्क को बचाने के लिए दुआ के जिए जये हैं झाल झाल